नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि एमिटोन टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, इमिटोन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और इमिटोन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि एमिटोन टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडीशन्स में एमिटोन टैबलेट को नही अधिक आती है। इसके अलावा एमिटोन टैबलेट का उप्योग माईग्रेन और निूरोपैथिक दर्द को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। नियूरोपैथिक दर्द का मतलब होता है नसों का दर्द, इसलिए नसों के दर्द को ठीक करने के लिए भी Emitone Tablet का उपयोग किया जाता है, जो बच्चे रात में बिस्तर पर पेशाप कर देते हैं. ऐसे बच्चों में रात में बिस्तर पर पेशाप करने की समस्या को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर छह वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों को Emitone टैबलेट को देने की सलाह दे सकता है Emitone एक ब्रैंड नेम है Emitone टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमकोजीशन Emitryptilin होता है Emitone टैबलेट 10MG, 25MG, 50MG और 75MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नग भूले अब हम दिसकस करेंगे की Emitone टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है Emitone टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है Emitone टैबलेट को लेने के बाद नीन ज्यादा आती है इसलिए ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर एमिटोन टैबलेट को दिन में एक बार और रात को सोने से पहले लेने की सलाह देते हैं। इसलिए आपको एमिटोन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना एमिटोन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वजन का बढ़ना, धुंधला दिखाई देना और नींद अधिका सकती हैं। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में एमिटोन टैबलेट की वजह से कब्स की समस्या भी हो सकती हैं। इमिटोन टैबलेट की वजह से कब्स ना हो। इसके लिए आपको कच्चे फलो, सबजियों वपानी का सेवन ज्यादा करना चाहिए और रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। एमिटोन टैबलेट की वजह से अन्य साइड इफेक्स भी पॉसिबल है। अगर आपको एमिटोन टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामानने लक्षन होता है, तो आपको तुरंध ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि एमिटोन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में एमिटोन टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। शराब का सेवन करने की वजह से नींद आने की समस्य ज्यादा गंभी हो सकती है। इसलिए एमिटोन टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपको एमिटोन टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेंट जैसे एमिटोन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। और इसके बारे में डॉक्तर को भी पताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं एमिटोन टैबलेट को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं के लिए एमिटोन टैबलेट का सेवन करना रेक में डेड नहीं है क्योंकि एमिटोन टैबलेट मा के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुक्सान पहुँचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी एमिटोन टैबलेट का सेवन करना सुर Emitone Tablet को लेने से पहले डौक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डौक्टर की सलाह के बिना प्रेग्निंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को Emitone Tablet को नहीं लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका एमिटोन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.